हेलो फैंस वेलकम टू माई चैनल कृत का शिंग कौन है जाने के पूरे डिटेल में यूपी पीसेस टॉपर दो हजार बाइस रैंक फिप्टीएट सिक्न अटेप में हुआ सेलेक्शन कभी भी कोई कोचिंग नहीं की ऑनलाइन क्लासिज एन सेल्प स्टेडी से हुआ बहुत परेशान थे कि क्या होगा सेलेक्शन होगा या नहीं लेकिन अचानक एक फ्रेंड का फॉन आया कि आपका सेलेक्शन हो गया है आप डिएसपी बन गई है कितका जी पहले स्सी के तयारी करना चाहती थी एक सरकारी नौकरी पाना चाहती थी लेकिन मैम की दीदी ने सिबिल की तयारी करनी कली कहा पिता जी एक किसान थे लेकिन पिता जी ने हमेशा पढ़ाई कली मोटिवेट गिया जब मैम ने सिबिल की तयारी स्टार्ट की थी तब कोई आडिया नहीं था कैसे क्या पढ़ू लेकिन अपनी सीनियर और दोस्तों से पूछती थी क्या पढ़ू कुछ टीचर्स भी थे जो आडिये दिया करते थे डेली का रूटीन रहता था साथ आठ बजे अपना एक दू बजे तक सो जाना डेली दस बारा घंटे पढ़ना एक दिन पहले की प्लानिंग कर ले थे थी कि कल क्या पढ़ना है कितना पढ़ना है टाइम को बहुत अच्छी से मैनेज किया कहीं भी टाइम विश्ट नहीं किया फौन से दूरी बना के रखी जौब छोड़ दी जैतर अपना टाइम पढ़ही में दिया पहले एक ही किताब को बार बार पढ़ा अंसियाटी पढ़ी लूसेन पढ़ी पढ़ी पलती के लिए लक्ष्मिकान पढ़ी इसके बाद बार बार रिवीजन किया टैसी रिज्वन की तो कई किताबें नहीं पढ़ी लेकिन एक ही किताब को बार बार पढ़ा फौन से एक नमबर से सेलेक्शन रोग किया तो बहुत दुख हुआ मैम को हमेशा डर रहता था कि क्या होगा मेरा सेलेक्शन होगा या नहीं लेकिन अब हमें डरना नहीं है क्योंकि डर हमें कमजोर करता है इसलिए डरना छोड़ दीजे मैम का संदेश है कि डरना नहीं है प्रैक्रिस बहुत जरूरी है हमेशा पॉस्टिव रहें कभी किसी से अपनी कम प्यार ना करें हमेशा पॉस्टिव लोगों के साथ रहें एक अच्छा दोस्त बहुत जरूरी है जो आपको सही कलत को समझा सके जो आपको पॉस्टिव एनर्जी दे लड़कियों के लिए बिस्टिव संदेश है कि लड़कियां डरे नहीं आगी बढ़ें और एक रोल मोडल के रूप में आगे आएं धन्यवाद